हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज का टॉपिक है cystic fibrosis. क्या? Cystic fibrosis. ये भी एक पीडियाट्रिक प्रॉब्लम है। क्या है भाई दोस्तों? मोस्टली पीडियाट्रिक प्रॉब्लम है, पीडियाट्रिक डिजीज है। दूसरा नाम आपको हमेशा ध्यान रखना है, म्यूकोविस्किडोसिस बोलते हैं, also known as, also known as muco, mucoviscidosis. देखो नाम से पता चल रहा है जो म्यूकस होगा वो विस्किड हो जाएगा। विस्किड का मतलब जानते हैं, यानी हार्ड हो जाएगा, थिक हो जाएगा। पहली चीज तो आपको ध्यान रखना है, ये फाइब्रो, फाइब्रोसिस्टिक डिजीज है, fibrocystic disease of pancreas. Clear? क्या? पेनक्रियाज। पेनक्रियाज का कौन सा पार्ट? एक्सोक्राइन वाला पार्ट, एक्सोक्राइन पार्ट। यानी इसके अंदर आपकी बॉडी की जितनी भी एक्सोक्राइन ग्लैंड्स होंगी उनका डिसफंक्शन हो जाता है। और ऑटोसोमल क्यों हो जाता है? तो ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, यानी ऑटो इम्यून डिजीज है। Autosomal recessive disorder of in which, in which क्या हो जाता है? डिसफंक्शन हो जाता है, डिसफंक्शन ऑफ एक्सोक्राइन ग्लैंड। जितनी भी बॉडी की एक्सोक्राइन ग्लैंड्स है उनका डिसफंक्शन हो जाता है, उनके सिक्रेशन थिक हो जाते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम इसमें क्या निकल के आती है कि जो सिक्रेशंस होते हैं वो क्या हो जाते हैं, थिक हो जाते हैं। अब आप जानते हैं कि जितने भी सिक्रेशन अगर बॉडी के थिक हो जाएंगे तो क्या दिक्कत होगी बताओ। रेस्पिरेटरी ट्रैक के अगर म्यूकस थिक हो जाएगी तो रेस्पिरेशन जाम हो जाएगा, ब्लॉकेज हो जाएगा, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा, तो पेशेंट में रेस्पिरेटरी फेलियर होगा। पेनक्रियाज के सिक्रेशन अगर थिक हो जाएंगे तो डाइजेशन प्रॉब्लम होगी, डाइजेशन नहीं होगा, है ना। यानी बॉडी के अंदर तो जितने भी सिक्रेशन है वो थिक हो जाएंगे तो बॉडी में अबनॉर्मलिटी आ जाएगी। ओके, क्लासिकल साइन हमेशा ध्यान रखना है, salty kissing test, very important, ये क्वेश्चन बनता है। Salty kissing test of, of body of, salty kissing test body of baby. बच्चे को जब आप किस करोगे, बेबी को जब आप किस करोगे, तब आपको साल्टी टेस्ट फील होगा, नमकीन टेस्ट फील होगा। उसका कारण यह है क्योंकि बॉडी में डिहाइड्रेशन लगातार हो रहा है, सोडियम का लेवल यानी कंसंट्रेशन बढ़ेगी, तो स्वेट जो होगा बच्चे का उसमें क्लोराइड का लेवल ज़्यादा होगा। तो क्लोराइड के लेवल ज़्यादा होने की वजह से टेस्ट कैसा आएगा? साल्टी टेस्ट आएगा। कैसा आएगा? साल्टी टेस्ट आएगा। ध्यान रहे इसमें करते क्या डायग्नोसिस के अंदर, डायग्नोसिस में करते हैं स्वेट क्लोराइड टेस्ट। ये वो वाला टेस्ट है जब अपन किसी चीज को खा के चेक करते हैं, ये वो वाला टेस्ट है।
ठीक है, हम टंग से किसी चीज को टेस्ट कर रहे हैं तो ये वो वाला टेस्ट है, जबकि ये स्वेट क्लोराइड टेस्ट करते हैं यहाँ। और ध्यान रखना है नॉर्मल कितना होना चाहिए, स्वेट क्लोराइड टेस्ट नॉर्मल होना चाहिए 40 से लेकर 60 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर। लेकिन अगर बच्चे को cystic fibrosis है, ओके, तो उसमें हमेशा ध्यान रखना है जो स्वेट क्लोराइड है, स्वेट क्लोराइड उसका लेवल दोस्तों more than 60 milli equivalent per litre अगर आ रहा है तो डेफिनेटली बच्चे में cystic fibrosis है। क्या है? cystic fibrosis है। ये भी क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन है, चारों क्वेश्चन है, चारों एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। दोस्तों मैनेजमेंट की प्रायोरिटी में क्या जवाब है? तो मैनेजमेंट में हमेशा जो भी म्यूकस के प्लग है यानी जो भी सिक्रीशंस है उनको आपको क्या करना पड़ेगा, थिन करना पड़ेगा। तो थिन के लिए आपको क्या ड्रग कौन से देते हैं? म्यूकोलाइटिक ड्रग। कौन सी ड्रग? म्यूकोलाइटिक ड्रग। और दवाई का नाम है N acetyl cysteine. N acetyl cysteine एक दवाई है, इस दवाई को अपन बच्चे को देते हैं। This is a very important. तो ये थी आज की अपनी क्लास जिसमें हमने बात करी cystic fibrosis की। दोस्तों डिटेल, डिटेल स्टडी आपकी अवेलेबल है टेस्ट पेपर लाइव ऐप पे, तो आज ही डाउनलोड कीजिएगा प्ले स्टोर से और कोर्स को ज्वाइन कीजिएगा और क्लासेस का फायदा उठाइएगा, तैयारी स्ट्रॉन्ग कीजिएगा। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।